तो इंडिया गेट पे अगर आप टहलते हुए थक जाएं तो इस तरह की पत्थर की बनी चेयर पर आराम से बैठ सकते हैं, सुस्ता सकते हैं और यहाँ के खूबसूरत नज़ारे का लुत्फ़ उठा सकते हैं। आप देखिए इस तरफ जो नहर बनाई गई है इंडिया गेट के दोनों तरफ, जिसका पुनर्विकास किया गया है, उसके ऊपर जो पुल बना हुआ है उससे वाहन गुजरते हुए निकल रहे हैं, तो एहसास जो है वो बेहद मनोहारी है। और यहाँ पर पक्षियों की चहचहाट के बीच इस इलाके की खूबसूरती और एम्बियंस और ज़्यादा बढ़ गया है। हम हम आपको इस इलाके की कुछ और तस्वीरें दिखाते हैं। यहाँ पर गार्डन को तैयार कर दिया गया है ताकि यहाँ पर जब लोग आएँ, 19 महीने बाद ये सेंट्रल विस्टा का जो इलाका है वो दोबारा से आम लोगों के लिए खुल रहा है। इस क्षेत्र में राष्ट्रपति भवन है, नॉर्थ ब्लॉक है, साउथ ब्लॉक है, रेल भवन है, संसद भवन है, कृषि भवन है, निर्माण भवन है, उद्योग भवन है, रक्षा भवन है, राष्ट्रीय संग्रहालय है और राष्ट्रीय अभिलेखागार भी है। इसके अलावा इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र भी था, उसको ख़त्म करके वहाँ पर भी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत बिल्डिंग बनाई जा रही है ताकि इन जो मंत्रालयों के हमने नाम लिए उसमें से कुछ मंत्रालयों की इमारतें जर्जर हो गई हैं, उसको वहाँ पर शिफ्ट किया जा सके। इसके अलावा साउथ ब्लॉक और नॉर्थ ब्लॉक, जहाँ पर प्रधानमंत्री बैठते हैं साउथ ब्लॉक में, रक्षा मंत्री बैठते हैं, और नॉर्थ ब्लॉक जहाँ पर गृह मंत्री बैठते हैं, वित्त मंत्री बैठते हैं, वहाँ पर म्यूजियम बना दिया जाएगा। इस इलाके को बेहद खूबसूरती से सजाया संवारा जाएगा ताकि दुनिया भर से जब पर्यटक यहाँ पहुँचें तो उनको भारत के वैभवशाली न केवल इतिहास की समझ आए, बल्कि साथ ही साथ उनको भविष्य के भारत की रूपरेखा भी वहाँ पर दिखाई दे। और इस तरफ पीछे की तरफ मैं कहूँगा कैमरा पर्सन से कि इंडिया गेट की तरफ का नज़ारा दिखाएंगे तो आपको इस इलाके की खूबसूरती और ज़्यादा समझ में आएगी। विजय चौक से इंडिया गेट की तरफ जो तीन किलोमीटर का इलाका है वो उसका नाम कर्तव्य पथ रख दिया जाएगा। उस उस इलाके को राजपथ का नाम बदल के कर्तव्य पथ रख दिया जाएगा। और देखिए यहाँ पर प्रधानमंत्री का नया आवास भी बनना है इसी सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत, और उपराष्ट्रपति का भी नया आवास बनना है। राष्ट्रपति तो सबको पता है कि राष्ट्रपति भवन में रहते हैं, लेकिन खास बात यह है कि तकरीबन तकरीबन 1125 कारों की पार्किंग की व्यवस्था की गई है, 40 बसों की पार्किंग की व्यवस्था की गई है, क्योंकि यहाँ पर बड़ी तादाद में पर्यटक आते हैं और इसलिए उनको पार्किंग की दिक्कत ना हो, ये भी ख्याल रखा गया है। साथ ही साथ एक और ख्याल रखा गया है, वो ख्याल ये है कि यहाँ पर जब लोग घूमने टहलने के लिए आएँ और उनको लगे कि थोड़ा सा लुत्फ़ उठा लिया जाए, कुछ खा पी लिया जाए, तो फिर यहाँ पर 40 वेंडिंग जोन बनाए गए हैं। हर वेंडिंग जोन में 200-200 दुकानें होंगी जो इस पूरे इलाके को, इलाके में आने वाले पर्यटकों की जो भूख है या उनको चटपटी चाट खाने का मन है उसको शांत कर सकेंगी। और इसलिए जब यहाँ लोग घूमने फिरने आएंगे तो उनकी जो पिकनिक का मज़ा है, उनके जो घूमने फिरने का लुत्फ़ है, वो और ज़्यादा बढ़ जाएगा। कैमरामैन रंजीत के साथ विकास भदौरिया, एबीपी न्यूज़, दिल्ली।
एबीपी गंगा, खबर आपकी, जुबान आपकी।